Hello everyone, welcome to zchem chemistry classes. आ गए हम अपने सेकंड लेक्चर के साथ और इसमें हम करने वाले हैं sp2 hybridization और C2H4 का एग्जाम्पल, और उसको हम बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, स्ट्रक्चर मॉडल से भी समझने वाले हैं। आपको पता है हमने यूनिट नंबर 4 स्टार्ट की थी, जिसमें हमारा पहला जो टॉपिक है वो है हमारा hybridization. एक लेक्चर हो चुका है, दूसरा लेक्चर हमारा ये है। पहले लेक्चर में क्या किया था सर? पहले लेक्चर में हमने sp3 hybridization किया था और जिसमें हमने एग्जाम्पल देखा था CH4 का। I hope वो सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। आज हम करने वाले हैं भाई, आज हम करने वाले हैं sp2 hybridization. बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही अच्छा सा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, आराम से समझ में आएगा, बहुत ही प्यार से समझने वाले हैं, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होने होगी। चलिए हम स्टार्ट करते हैं फिर, है ना। आज थोड़ा सा गला मेरा खराब है, <clears throat> आप एडजस्ट करिए भाई, है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं भाई, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, क्योंकि हमने sp3 hybridization को अच्छे से देख लिया था, अच्छे से पढ़ लिया था, उसको समझ भी लिया था। तो अब sp2 में हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, क्योंकि हमको पता है भाई sp2 hybridization हमसे खुद कह रहा है कि हमारे पास में एक s orbital होगी और हमारे पास में दो p orbital होंगी। सर एक बार बताना hybridization क्या था, हम भूल गए कल से। कल से तो नहीं भूलोगे, अगर आपने देख रखा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं देखा ना तो भाई बहुत गलत बात है, जाके देख लो पहले sp3, ताकि बाकी का ना पूरा सीक्वेंस में चल सके और हम आराम से बड़े प्यार से इन चीजों को समझ सके। hybridization हमने कहा था सर ऑर्बिटल की मिक्सिंग होती है, दो हो सकती है, दो से ज्यादा ऑर्बिटल हो सकती है। जब वो आपस में मिक्स होंगी तो सारी मिक्स होने के बाद जितनी ऑर्बिटल बनती है सर उतनी ही नई ऑर्बिटल हमारी बनती है, और उन सबकी एनर्जी, शेप, साइज सब सेम होता है। उन ऑर्बिटल्स को हम हाइब्रिड ऑर्बिटल कहते हैं। और सर वो हाइब्रिड ऑर्बिटल आपस में अरेंज होने के बाद एक फिक्स ज्योमेट्री भी बनाती है, जिनमें आपका फिक्स बॉन्ड एंगल भी पाया जाता है। इस प्रोसेस को हमने hybridization कहा था। अभी उसी के थ्रू जो हमने पहले समझ रखा था वहीं से हम sp2 को हम क्या करते हैं, एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। डेफिनेशन हम लिख लेंगे, फिलहाल पहले समझ लेते हैं। भाई हमको पता है sp2 hybridization का मतलब क्या है, हमारे पास एक s orbital होगी, ठीक है सर, दो p orbital होंगी, ठीक है सर, मिक्स होंगी। अब कितनी मिक्स हो रही है सर? तीन, 1s 2p। Sir तीन मिक्स होंगी तो बनेंगी कितनी? भाई हमने hybridization ये कहता है जितनी मिक्स होती है उतनी ही बनती है। भाई यहां पर तीन मिक्स हो रही है तो तीन बनेंगी। अब सर जो तीन बनेंगी वो कौन होती है? वो हाइब्रिड ऑर्बिटल होती है। कौन होती है वो? Hybrid orbital. Sir hybrid orbital तो होती है, उनका कुछ ना कुछ तो नाम होगा ना, बिल्कुल होता भी। उनका नाम क्या होता है, क्योंकि एक एस है दो पी है, तो उनका नाम हो जाता है sp2 hybrid orbital. जो hybridization उनकी हाइब्रिड ऑर्बिटल का नाम वही हो जाएगा, है ना। तो इनको क्या नाम बोलेंगे? sp2 hybrid, हाँ हाइब्रिड ऑर्बिटल। और इन तीनों ऑर्बिटल की चाहे हम एनर्जी की बात करें, चाहे हम एनर्जी की बात करें, चाहे हम इनके साइज की बात करें, चाहे हम इनके शेप की बात करें, शेप मतलब आकृति, ये सब इनका क्या होता है, तीनों का समान होता है। चलिए हम एक काम करते हैं, इनको ना थोड़ा सा इस तरह से समझने की कोशिश करते हैं जो हमें बिल्कुल आसानी से आराम से समझा सके। हमारे पास में एक एस ऑर्बिटल है, ये हमने ले ली सर एस ऑर्बिटल, ठीक है। पी कितनी थी, दो, दो पी ऑर्बिटल बनाओ भाई। एस हमारी स्फेरिकल होती है, पी कैसी होती है हमारे पास, डंबल शेप। दो पी ऑर्बिटल हमने ले लिए डंबल शेप। सर ये एस है, इसको हमने पी एक्स ले लिया है और ये हमारी पी वाई, ठीक है। पी जेड हमारी इसमें जो है वो पार्टिसिपेट नहीं करेगी, तो हमने उनको नहीं लिया। आगे बात करिए सर, 1 2 3, तीन मिक्स हो रही है, तीन ही नई ऑर्बिटल बनेगी। और वो नई ऑर्बिटल कैसे बनती है, हाइब्रिड ऑर्बिटल। और हाइब्रिड ऑर्बिटल को कैसे बनाते हैं सर, हाइब्रिड ऑर्बिटल में एक लोब छोटा और एक लोब हमारा बड़ा होता है, ये तो पता ही है भाई, ठीक है। इन हाइब्रिड ऑर्बिटल की चाहे हम एनर्जी की बात करें, क्या करें भाई, चाहे हम एनर्जी की बात करें, चाहे हम इनके साइज की बात करें, चाहे हम इनके शेप की बात करें, ये सब क्या होता है आपका सेम होता है। I hope इतनी बात समझ में आ रही है, बिल्कुल आएगी। अब ये तीनों ऑर्बिटल आपस में अरेंज होती है और अरेंज होने के बाद एक फिक्स ज्योमेट्री बनाती हैं, एक फिक्स ज्योमेट्री बनाएंगी। और वो फिक्स ज्योमेट्री कैसी होती है वो भी देख लेते हैं भाई। वो फिक्स ज्योमेट्री कैसे बनती है वो भी देख लीजिए। वो कुछ इस तरह से बनेगी भाई आपकी फिक्स ज्योमेट्री। तीन ऑर्बिटल है, मैक्सिमम दूरी पर अरेंज हो जाएंगी। तीन ऑर्बिटल है, मैक्सिमम दूरी पर अरेंज हो जाएंगी, यानी कि एक ऑर्बिटल आई हमारी इस तरह से अरेंज हुई, दूसरी इस तरह से और तीसरी इस तरह से। अगर आप इन तीनों को देखो भाई, ये तीनों ऑर्बिटल एक दूसरे के प्लेन में है, ये तीनों ऑर्बिटल एक दूसरे क्या है, प्लेन में। अगर मैं इसको इससे मिला दूं, ठीक है, इसको इससे मिला दूं, ठीक है, इसको इससे मिला दूं, तो आप देखोगे कि ये हमारा क्या है, एक टाइप का क्या बना रहे हैं, त्रिकोण बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं, त्रिकोण बना रहे हैं। तो हम कह सकते हैं सर, क्या कह सकते हैं भाई, हम ये कह सकते हैं सर, अगर इसकी ज्योमेट्री की बात की जाए, किसकी बात की जाए, इसकी ज्योमेट्री, तो इस ज्योमेट्री क्या होगी इसकी सर, ट्राइगोनल ज्योमेट्री है, और वो भी किसमें, एक प्लेन में। That's why इसको नाम बोल दिया जाता है ट्राइगोनल, ट्राइगोनल प्लेनर। क्या बोलेंगे इसको, ट्राइगोनल प्लेनर। I hope इतनी बात क्लियर होगी। जिसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, समतल त्रिकोणीय। एक समतल में त्रिकोण बनना है तो इस ज्यामिति को, इस ज्योमेट्री को बोलेंगे समतल त्रिकोणीय, मतलब ट्राइगोनल प्लेनर। सर एक और चीज बता दीजिए, एक और चीज बता दीजिए, और वो चीज क्या होती है, बॉन्ड एंगल।
वो चीज क्या होती है हमारे पास? Bond angle. Sir bond angle कितना होगा? अगर बॉन्ड एंगल की बात करें तो वो तो आपको निकालना बहुत अच्छे से आता होगा। अगर मैं इसके इसके बीच में बॉन्ड एंगल निकालूंगा तो मेरे को 120 डिग्री दिखाई देगा। काहे को सर क्यों दिखाई देगा? क्योंकि पूरा सर्कल तो 360 का होता है ना, तो 120 120 120 360 हो जाना है। तो इसका जो बॉन्ड एंगल आएगा वो हमारा कितना आता है भाई? 120 डिग्री का। इसमें जो बॉन्ड एंगल पाया जाता है वो कितना पाया जाता है? 120 डिग्री। I hope इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी भाई। इतना ही है sp2 hybridization, इतना ही है sp2 hybridization. अभी इसकी हम डेफिनेशन लिख लेते हैं, उसके बाद इसका एग्जांपल करने वाला है। सर डेफिनेशन कैसे लिखेंगे, डेफिनेशन कैसे लिखेंगे? पहले मैं बता देता हूं हिंदी मीडियम वालों को, फिर उसके बाद में आप इंग्लिश वाले समझ लेने। देखो इसकी अगर डेफिनेशन हम लिखना चाहें अपने नोट्स में कैसे लिखेंगे, क्योंकि आपके रिटन एग्जाम होते हैं सेमेस्टर वाइज, तो वहां पर आपको लिखना तो है ही है। हम यहां पर कहेंगे भाई जब किसी एटम की एक s दो p orbital mix होती है तो मिक्स होने के बाद तीन कौन सी भाई, तीन sp2 hybrid orbital बनाती है। कौन सी भाई? तीन sp2 hybrid orbital बनती है, जिनकी एनर्जी, साइज, शेप सब क्या होता है? समान होता है। फिर ये तीनों ऑर्बिटल आपस में अरेंज होने के बाद एक फिक्स ज्योमेट्री बनाती है, जिस ज्योमेट्री का नाम होता है ट्राइगोनल प्लेनर, और उसमें पाए जाने वाला बॉन्ड एंगल होता है 120 डिग्री। इस प्रोसेस को sp2 hybridization कहते हैं। सिंपल, इस प्रोसेस को sp2 hybridization कहते हैं। I hope आप लिख सकते हो जो भी मैंने बोला उसको। यानी जब किसी एटम की एक s दो p orbital आपस में मिक्स होती है तो तीन नई sp2 hybrid orbital बनती है, जिनकी एनर्जी, साइज, शेप सब समान होता है। तीनों आपस में अरेंज होने के बाद ट्राइगोनल प्लेनर ज्योमेट्री बनाती है, जिनमें बॉन्ड एंगल 120 डिग्री का होता है। I hope clear है। अब आता है भाई, अगर आपको इंग्लिश वालों को डेफिनेशन लिखनी है तो क्या करेंगे? When one s and 2p orbital of any atom mix together and form three sp2 hybrid orbital having same energy, same size and same shape. All the three hybrid orbital arranged and form a particular or specific geometry which is known as trigonal planar and have 120 degree bond angle. Every bond angle कितना होगा हमारा? 120 डिग्री का होगा। चाहे तुम इन दोनों के बीच देखो या इन दोनों के बीच देखो या इन दोनों के बीच देखो। I hope इतनी बात क्लियर है। आप लिख सकते हो इसको, मैं लिख नहीं रहा हूं क्योंकि लेक्चर फिर थोड़ा सा हमारा लेंथी हो जाता है। <clears throat> अब हमारा जो काम है, जो मेन काम है, वो समझना है इसके एग्जाम्पल को, वो समझना है इसके एग्जाम्पल को, जिसमें हम एग्जाम्पल लेने वाले हैं C2H4, क्योंकि ऑर्गेनिक पढ़ रहे हैं ना तो ऑर्गेनिक का एग्जाम्पल लेंगे। जब इनऑर्गेनिक पढ़ रहे तो वहां पर हमने इनऑर्गेनिक का एग्जाम्पल लिया था, जहां पर हमने सारे hybridization क्रम से किए था।
I hope sp2 में हमने BCl3 का एग्जाम्पल वहां पर लिया था, है ना, और sp में BeCl2 का लिया था, तो वहां पर हमने इनऑर्गेनिक के एग्जाम्पल ले रहे थे, या ऑर्गेनिक का लेने वाले। तो एग्जाम्पल हमने क्या ले लिया, C2H4। मैंने आपसे एक चीज कही थी भाई, क्या कही थी एक चीज कि जितने भी एटम है ना उनको हम कैसे hybridization कैसे निकालने की कोशिश करेंगे। हमारे पास कार्बन है, ठीक है सर, कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक एटॉमिक नंबर 6 होता है, हम कैसे करेंगे 1s2 2s2 2p2, यही तो है सर। बॉन्ड कौन बनाता है? Outer most shell, outer most बाहर वाली सेल, कल बता चुके थे इसके बारे में, ठीक है। अभी तो सर ये ग्राउंड स्टेट है ना, बिल्कुल ग्राउंड स्टेट बॉन्ड थोड़ी बनाती है। अगर हम बात करें ग्राउंड स्टेट की तो ग्राउंड स्टेट बॉन्ड थोड़ी बनाती है। एस में एक ऑर्बिटल होती है, पी में हमारे पास कितनी होंगी, 3 ऑर्बिटल। इलेक्ट्रॉन को फिल करिए भी, एस में 2 इलेक्ट्रॉन है, 1 2, पी में 1 2। ये हमारी ग्राउंड स्टेट है, ये तो हमारा क्या करने वाले भी बॉन्ड नहीं बनाने वाली, क्योंकि इससे तो हमारे 2 ही बॉन्ड बनेंगे, हमें कार्बन की वैलेंसी 4 होती है। होता क्या है, जब कार्बन के पास हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने आते हैं, हाइड्रोजन जब बॉन्ड बनाने आते हैं तो हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन कार्बन के इलेक्ट्रॉन में रिपल्सन की वजह से कार्बन की एनर्जी बढ़ जाती है, और बढ़ने से ये क्या होता है, कार्बन ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में पहुंच जाता है, जिससे मतलब एक इलेक्ट्रॉन एस से उठकर कहां पहुंच जाता है, पी में। सर इससे क्या होता है, इससे ये होता है कि 2s में तो एक इलेक्ट्रॉन रह जाएगा, लेकिन 2p में हो जाएंगे 3, 2p में हो जाएंगे 3। सर एस ऑर्बिटल ये रही, पी ऑर्बिटल ये रही, एस में इलेक्ट्रॉन है 1, अब पी में कितने हो गए, अब पी में कितने हो गए, 3 हो गए, 1 2 3। बस इतना ही करना था जी, इतना ही करना था हमको, इतना ही करना था, इससे ज्यादा नहीं। कौन सा hybridization पढ़ रहे हैं सर हम पढ़ रहे हैं यहां पर sp2 hybridization, मतलब इसमें कार्बन की एक s orbital और 2 p orbital, ये क्या हो जाएंगे, मिक्स हो जाएंगे, एक s दो p orbital आपस में क्या हो जाएंगे, मिक्स हो जाएंगे। तो इससे जो बनेगा उन ऑर्बिटल्स को हम बोलेंगे, यहां से कितनी बनेंगी, 1 2 3, 3 आपको sp2 hybrid orbital मिल जाएंगे। लेकिन सर एक चीज और, एक चीज और, एक चीज मेरे को क्या दिख रहा है, ये एक ऑर्बिटल बची है हमारी जो कैसी है, अनहाइब्रिड, अनहाइब्रिड ऑर्बिटल है, और अनहाइब्रिड भी कौन सी है, अनहाइब्रिड पी ऑर्बिटल बच गई। ये ध्यान रखने वाली चीज है, अनहाइब्रिड पी ऑर्बिटल हमारी इसमें एक रह गई है अभी, जो hybridization में पार्टिसिपेट नहीं कर रही। सर एक और चीज है, क्या, हाइड्रोजन को ले लीजिए, उसका भी हम देख लें पहले। भाई हमारे पास हाइड्रोजन है, ठीक है सर, एटॉमिक नंबर 1 होता है सर, क्या हो जाएगा इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन 1s 1s 1, मतलब एक ऑर्बिटल एक इलेक्ट्रॉन। कोई प्रॉब्लम है सर? नहीं है कोई प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम इसमें है ही नहीं। अब हम इसका <clears throat> orbitals की हेल्प से पूरा का पूरा स्ट्रक्चर एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। देखिए भाई यहां देखना, हाँ यहां पर हम बात करते हैं, हमारे पास में <clears throat> हमने कहा सर एक एस ऑर्बिटल है, कार्बन की बात कर रहे हैं हम, किसकी बात कर रहे हैं? कार्बन की। एक एस दो पी, सर एक एस दो पी, वैसे तो पी हमारे पास कितनी होती है? तीन होती है सर। पी हमारे पास कितनी होती है? तीन होती है। <clears throat> तीन होती है ना, बिल्कुल होती है। कौन कौन से भाई? P X P Y P Z, S P X P Y P Z, यही तीन ऑर्बिटल होती है, बिल्कुल। इनमें से कितनी ऑर्बिटल मिक्स होंगी भाई? इनमें से एक दो तीन ऑर्बिटल मिक्स होंगी। इनमें से केवल ये तीन ऑर्बिटल मिक्स होंगी, और मिक्स होने के बाद में कितनी बनाएंगे भाई? तीन तो हमारे पास हाइब्रिड ऑर्बिटल बन जाएंगी, प्लस एक हमारे पास अनहाइब्रिड ऑर्बिटल अभी भी बचेगी। लेकिन सबका एक काम करो भाई, सब में इलेक्ट्रॉन भी साथ के साथ दिखाओ, इसमें भी एक इलेक्ट्रॉन, इसमें भी एक इलेक्ट्रॉन, इसमें भी एक इलेक्ट्रॉन, इसमें भी, चाहे वो hybridization में पार्टिसिपेट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, सब में एक एक इलेक्ट्रॉन होगा। जो इन चारों में एक एक इलेक्ट्रॉन था तो इन चारों में भी तो एक एक इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम है नहीं है सर। ये ऑर्बिटल्स आपस में क्या करेंगे? अरेंज करेंगे। ये ऑर्बिटल आपस में अरेंज करेंगे। अरेंज करने के बाद क्या बनाएंगे भाई? कैसे अरेंज करना है सर? <clears throat> Trigonal form में करते हैं। कैसे फॉर्म, किस फॉर्म में करेंगे? ट्राइगोनल फॉर्म में। मतलब मैं एक काम करता हूं, ऐसे कर दिया मैंने, एक ये एक्सिस हो गई, एक मिनट, एक ये एक्सिस हो गई, ठीक है, एक ये एक्सिस हो गई, ठीक है, एक ये एक्सिस हो गई, ठीक है भाई। ट्राइगोन तो बन जाएगा ना, बिल्कुल बन जाएगा। यहां पर तीन ऑर्बिटल हमारे पास, एक ऑर्बिटल ये, दूसरी ऑर्बिटल ये, तीसरी ऑर्बिटल ये। बताइए कोई प्रॉब्लम? I hope नहीं है। एक काम करते हैं, इस वाली ऑर्बिटल का हम कलर थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, अलग रखते हैं, चलो ये कर देते हैं ना। यानी जो अनहाइब्रिड ऑर्बिटल है वो हमारी येलो इस कलर में है ये, <clears throat> ठीक है, इतनी बात क्लियर है। तो ये व्हाइट जो है ये हमारे पास हाइब्रिड ऑर्बिटल हो गई, एक है हमारे पास अनहाइब्रिड ऑर्बिटल, और अनहाइब्रिड ऑर्बिटल कैसी है भाई? पी ऑर्बिटल है, तो उसको हम ऐसे बनाते हैं, ये हमारे पास अनहाइब्रिड, ठीक है, ठीक है सर। सब में इलेक्ट्रॉन है सर, इसमें भी एक इलेक्ट्रॉन है, इसमें भी है, इसमें भी, इसमें भी हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन, और ये, और ये। अगर मैं इसकी बात करूं, तो ये आपका इस तरह से ट्राइगन बनाएगा, बिल्कुल बनाएगा। तो ये हमारी ट्राइगोनल प्लेनर ज्योमेट्री है, और ये हमारा बन गया भाई एक कार्बन एटम। ये क्या बन गया हमारा? ये बन गया हमारा एक कार्बन एटम। I hope इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब मैं काम करता हूं, इसको कॉपी करके अगले पेज पे चलते हैं, यहाँ आ जाइए।
अभी मैं आपको वापस से समझा देता हूँ भाई। हमारे पास क्या है, कार्बन एटम है। कार्बन एटम की एक s दो p orbital mix हुई, तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल बन गई, एक हमारे अनहाइब्रिड ऑर्बिटल बच गई। ये तीनों ने आपस में अरेंज हुई, ट्राइगोनल प्लेन में ज्योमेट्री बनाई, अनहाइब्रिड ऑर्बिटल भी तो उस कार्बन पर रहेगी, ये हो गई। ये हमारा एक कार्बन एटम बन गया। ये क्या बन गया हमारा एक कार्बन एटम, ठीक है सर। ये हमारे पास एक कार्बन एटम बन गया। अब हम एक काम करते हैं, अगले पे चलते हैं। ये एक कार्बन एटम है, इस कार्बन एटम से हमारे पास कितने कार्बन एटम भाई, C2H4 में दो है, हमारे पास C2H4 में दो कार्बन एटम है, तो हमें दो कार्बन लेने हैं और हाइड्रोजन कितने लेने हैं, चार। चलिए एक काम करते हैं, बहुत अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। ये हमारे पास एक कार्बन एटम आ गया यहाँ। सर एक और कार्बन एटम ले लीजिए, एक और कार्बन एटम हमने ले लिया, दूसरा ये हो गया यहाँ पर। इसको मैं थोड़ा सा क्या करता हूँ, इसके जैसा बना देते हैं, मतलब इसको हमने ऐसे रोटेट कर दिया। क्यों रोटेट किया, अभी इसका रीजन समझ में आ जाएगा, ठीक है, ओके। ये हो गया, इनको थोड़ा सा और छोटा कर लेते हैं ताकि इजी लगे हमें समझना, थोड़ा सा आसान रहे। देखिए भाई <clears throat> ये हमारे पास होगी कहानी, ध्यान से सुन लेना, बहुत प्यार से समझाने वाला हूँ। ये हमारे पास एक कार्बन एटम हो गया, ठीक है। ये दूसरा हमारे पास कार्बन एटम हो गया, ठीक है। इससे लगने वाला है कौन, हमसे हाइड्रोजन लगने वाला है भाई। कौन लगने वाला है, हाइड्रोजन। अब हाइड्रोजन को मैं इस कलर से दिखाता हूँ। एक हाइड्रोजन हमारा आएगा ऐसे, ठीक है, इसमें हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है। दूसरा हाइड्रोजन ये, इसमें भी हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन होगा, एक मिनट, ये हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन, और दूसरा हाइड्रोजन ये, इसमें हमारा एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तीसरा हाइड्रोजन यहाँ है, इसमें हमारे पास क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन होगा, और चौथा हाइड्रोजन यहाँ, यहाँ पर भी हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है भाई। अब ये दोनों कार्बन सबसे पहले ओवरलैप करेंगे। अब ये दोनों कार्बन क्या करेंगे भाई, सबसे पहले ओवरलैप करेंगे, और ओवरलैप करने के बाद बनेगा क्या, ध्यान से देख लेना भाई, बहुत सिंपल तरीका है, मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ। ये भी कार्बन एटम है, ये भी कार्बन एटम है, ये दोनों कार्बन एटम, सॉरी, ये दोनों कार्बन एटम क्या करेंगे, एक दूसरे के साथ ओवरलैप करेंगे। कैसे करेंगे भाई, ऐसे। देखिए अभी ध्यान से समझ लेंगे आप क्या होने वाला। <clears throat> ये कार्बन एटम है, ठीक है, और ये दूसरा हमारा कार्बन एटम है, ठीक है। ये कार्बन एटम आएगा आएगा आएगा, इस तरह से चलता आएगा भी, और आने के बाद इसके साथ क्या कर जाएगा, ये ओवरलैप कर जाएगा। जैसे हमारे पास एक कार्बन एटम आया ये, और दूसरा कार्बन एटम है ये दोनों क्या करेंगे, आपस में एक दूसरे के साथ ओवरलैप करेंगे। ओवरलैप करके साथ के साथ इधर भी कहानी मैं बनाता जा रहा हूँ। जैसे मान लीजिए हमारे पास एक कार्बन एटम था, ठीक है, ये दूसरा कार्बन एटम है, ठीक है। इन दोनों ने आपस की इनकी हाइब्रिड ऑर्बिटल ने क्या किया, ओवरलैप किया। ओवरलैप किया तो यहाँ पर क्या आ गया भाई, सिंगल बॉन्ड आ गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब क्या करने वाला देखो, अब होने वाला ये है, अब होने वाला क्या है भाई, ये है कि ये दोनों जो हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन भी तो आएंगे, बिल्कुल आएंगे सर। ये हमारे पास जो हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन भी आएंगे यहाँ पर, एक हाइड्रोजन यहाँ पर ये ओवरलैप कर जाएगा, ठीक। ये वाला हाइड्रोजन आएगा, ये हाइड्रोजन यहां पर था, ये इस तरह से ओवरलैप कर जाएगा, ठीक है। ये हाइड्रोजन यहां पर था, ये आएगा इधर से यहां पर ओवरलैप कर जाएगा, और ये वाला हाइड्रोजन यहां पर है और ये यहां से इधर ओवरलैप कर जाएगा। I hope इतनी बात आपको समझ में आ रही होगी। कहने का मतलब है, कहने का मतलब क्या है भाई, कहने का मतलब है इससे हमारे पास क्या होगा, यहां पर भी एक हाइड्रोजन लगा, एक इधर हाइड्रोजन आ गया, दूसरा इधर हाइड्रोजन आ गया, तीसरा इधर हाइड्रोजन आ गया और चौथा हमारा इधर हाइड्रोजन। I hope इसमें कोई प्रॉब्लम आपको नहीं रही होगी, ठीक है सर। इसके बाद <clears throat> अब इसके बाद एक और प्रॉब्लम है, क्या है, ये हमारे पास अनहाइब्रिड पी ऑर्बिटल बचे। भाई ध्यान रखना, hybrid orbital always sigma bond बनाएंगे और अनहाइब्रिड पी ऑर्बिटल है, अगर इनका हेड ऑन ओवरलैपिंग होता है तो उससे बनता है हमारा सिग्मा बॉन्ड, अगर लेटरल या साइड वाइज ओवरलैपिंग होता है तो वहां से बनता है पाई बॉन्ड। सर यहां पर अगर आप देखो, अगर आप यहां पर देखो तो यहां पर इन दोनों ऑर्बिटल के बीच में जो ओवरलैपिंग होगी वो हमारी कौन सी हो रही है, साइड वाइज ओवरलैपिंग होगी। तो ये एक बॉन्ड हमारा यहां से आ जाएगा, एक बॉन्ड हमारा यहां से आ जाएगा, तो यहां पर हो जाएंगे कार्बन के पूरे के पूरे चार बॉन्ड। अब देखो दोबारा से समझाने की कोशिश करते हैं। <clears throat> देखिए ऐसे समझो, जैसे मान लीजिए हमारे पास में पहले क्या था भाई, ये कार्बन एटम है हमारे पास, ये कार्बन एटम है, इसके पास जैसे ये वाला कार्बन एटम हुआ बीच में, ये दोनों हमारे पास हाइड्रोजन है, ये इधर से ओवरलैप करेगा और दूसरा वाला हम बोल सकते हैं कि दूसरा वाला हमारा इधर से करने वाला है। ये दोनों कार्बन एटम ऐसे एक दूसरे के साथ क्या करेंगे, ओवरलैप। जब दोनों एक दूसरे से जुड़ जाएंगे, जब दोनों एक दूसरे से जुड़ जाएंगे तो फिर इसके पास जो अनहाइब्रिड पी ऑर्बिटल होंगी वो भी हमारा एक बॉन्ड बनाती है, वो भी हमारा एक बॉन्ड बनाती है, और उस बॉन्ड को नाम दिया गया है पाई बॉन्ड। देखो समझो आप इसे, देखो भाई <clears throat> ये हमारा कार्बन एटम है, ठीक है, ये दूसरा कार्बन एटम है, ठीक है, इससे दो हाइड्रोजन लगे हैं, ठीक, इससे भी दो हाइड्रोजन लगे। अब इस बीच में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर दो बॉन्ड आपको नजर आएंगे, जिनमें से एक बॉन्ड आपका सिग्मा और दूसरा आपका क्या होगा, पाई बॉन्ड। एक तो आपका क्या बना होगा, हेड ऑन ओवरलैपिंग से बन रहा है, और दूसरा आपका जो है वो साइड बाय या फिर लेटरल ओवरलैपिंग से बन रहा है। तो ये हमारा इसमें कौन सा hybridization हुआ, इसमें हमारा होता है sp2 hybridization. अभी फिलहाल के लिए आप I hope आपको समझ में आया होगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं थी, बहुत सिंपल सा टॉपिक था। दोबारा समझ लेता है क्या होता भाई। <clears throat> हमने ये कहा है, क्या कहा भाई, जब किसी एटम की एक s दो p orbital आपस में मिक्स होती है, तीन नई sp2 hybrid orbital बन जाएंगी, जिनकी एनर्जी, साइज, शेप सब क्या होगा, समान होगा, तीनों आपस में अरेंज होंगी, एक ट्राइगोनल प्लेनर ज्योमेट्री बनाती है, जिनके बीच में बॉन्ड एंगल 120 डिग्री का पाया जाता है, इसे हम sp2 hybridization कहते हैं। सिंपल एग्जांपल की बात करेंगे, हम C2H4 को ले लेंगे। कार्बन का इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन किया, ये ग्राउंड स्टेट है, बाद में एक्साइटेड स्टेट में एक इलेक्ट्रॉन S से P में आ जाएगा, तो यहाँ पर एक s दो p orbital को आप क्या करेंगे, हाइब्रिड कराएंगे, तो एक हमारे पास अनहाइब्रिड p orbital बच जाती है। फिर हम जब यहां पर आए, जब हमने देखा कि भाई ये तीन आपस में मिक्स होने के बाद तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल बनी है, एक अनहाइब्रिड पी ऑर्बिटल है। हाइब्रिड ऑर्बिटल तीनों मिक्स होने के बाद, अरेंज होने के बाद ट्राइगोनल प्लेनर ज्योमेट्री बनाएगी, अनहाइब्रिड ऑर्बिटल वैसी के वैसी रहेगी। ए हमारा एक कार्बन एटम आ गया, इसी तरह से दूसरा कार्बन एटम आ गया, दोनों कार्बन एटम आपस में ओवरलैप करेंगे, सिग्मा बॉन्ड बन गया बीच में। इधर से हाइड्रोजन ओवरलैप किया सिंगल बॉन्ड, इधर से हाइड्रोजन ओवरलैप सिंगल बॉन्ड, इधर से हाइड्रोजन ओवरलैप सिंगल बॉन्ड, इधर से हाइड्रोजन ओवरलैप सिंगल बॉन्ड। अब जो पी ऑर्बिटल हमारी अनहाइब्रिड बची थी वो हमारा साइड वाइज और क्या करेंगे, ओवरलैपिंग करेंगे, जिससे हमारा एक पाई बॉन्ड फॉर्म हो जाता है। I hope ये हमारा क्लियर हो चुका है टॉपिक, इसमें कुछ नहीं बचा है। अब हम अगले लेक्चर में लाने वाले हैं आपको sp hybridization, और जिसमें हम करने वाले हैं C2H2 का एग्जाम्पल, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में एक नई एनर्जी के साथ, तब तक हमारा गला भी ठीक हो जाएगा। ठीक है, thanks for watching.